Hello students, in this video, refraction of light topic मा related some tricks and numerical solve गारने सो. As we know that, when object is placed in one medium and observed from the another medium, then the position of the object gets shifted due to the refraction of light. It means, object लाई कुने यूटा medium मा राखियू। र अनुदर medium माड़ अब्जेट लाई observed गार सो मने, actual object को position shift नूदर राई सो. इसको दूटा condition होना सक्षो. In first case, when object is placed in denser medium and observed from the rarer medium, then object actual depth मान्दा less depth मा देखिएंदो रहीश. यो condition मा, real depth of the object र एपारें depth of the object लाई रिलेट गारनो पारवाने, refractive index of denser medium with respect to rarer होन्च, real depth by एपारें depth. यो ड्रोग अरेको figure मा एरे बने, object ला actually O position मार आहे गोच, but light ray denser देखि rarer medium मा जादा खेरी, bends away from the normal होने बारा, rarer medium माड अब्जब गार दा खेरी object र होन्च, यो I बने position मा. देन, object को real depth हेर देशो माने, यो figure मा A O ले रिप्रिजेन गाच, object को real depth, symbolize गाच गाच ती, apparent depth A I, symbolize गाच ती डास ले, suppose A I वीदा T डास, देन, refractive index of denser medium with respect to rare medium, बिल बी, real depth मेंज T by apparent depth T डास, एंड apparent depth निकालनों सह भने, T डास को बैलनों दोरेश, real depth by refractive index, real depth by refractive index of denser medium with respect to rare, यो फर्मुला कियार गारनों परशा, एंड the distance through which the object gets shifted due to the refraction of light, फिगर मा O मा लाई गारेको object लाई I position मा देख्षो मने, object को actual shift निकालनों परवाने, यो distance figure मा O आई ले दिन्छा हमलाई, यो object को apparent shift, question मा apparent shift D निकालनों सह भने, D इकोल टु फर्मुला होंच, real depth minus apparent depth, real depth सपुजगर एको स्यु टी रह apparent depth निकालने फर्मुलाई सह real depth भाई refractive index, देन apparent shift D निकालनों लोग आये बने, योजगरनों परशा फर्मुलाई D इकोल टी टाइम्स 1 माइनस 1 बाई μुू, मु रिप्रेसेंस द रिफ्रक्टिव इनेक्स फ़ देंशर मिडियम, विथ रिस्पेक्टिवर एरर, सपुजगर कुने डिफ्रेंट लेशा प्मीडियम्स, जशको लागी, फर्स्ट लेशा को ठीकने स्टी वन, रिफ्राक्टिव इनेक्स मु बाई, टोटल एपारेंट डेफ्थ अब दी अब्जेट दू टो दा कॉमिनेशन अफ दी डिफ्रेंट मीडिया निकालनो पर बने टोटल एपारेंट डेफ्थ निकालने फर्मुला होंच T1 बाई म्यू 1 प्लस T2 बाई म्यू 2 इन सेकेंड कणिशन वेन अब्जेट इस प्लेश इन रेरर मेडियाम एन अब्जार फ्रम दी डेंशर मेडियाम एक्जामपल मा एर मा भग कुने अब्जेट लाई वाटर वित्र बड़ा हमी एर्जो माने यो एक्चुल पोजिशन अब दी अब्जेट इन लार्ज होंदो रहिशार योची अब्वार्थीर अब्वार्थीर शीफ्ट होंदो रहिशा सपोजार एर मा कुने अब्जेट जसको आइट आच शा रहे सलाई डेंशर मेडियम बड़ा अब्जाब गर सो बाने इसको रियल आइट बंदा एपियर होने एपारेंट आइट इन लार्ज होंदो रहिशा फिगर मां एरे रहागो सो अब्जेट ए ओ जसको आइट सा एच अब्जेट बड़ा आको लाइट रेस डेंशर मेडियम मा जाँदा खेरी बेंट्स टु आड़ दी नार्मल होने बारा डेंशर मेडियम बड़ा अब्जाब गर दा खेरी अब्जेट को आइट ए आई एपियर होदो रहिशा तिस वाइसी जसरी रेंशर देखे डेंशर मा एटा खेरी एपारेंट डेप्थ कोम देखिन त्यो एसको जोस्ट वाइस बर्शामा रेंशर मेडियम मा बखो अब्जेट को आइट सी इनलार्ज देखेंदो रहिशा डेंशर मेडियम बड़ अब्जाब गरो बाने रयोटा रिलेशन एग्जिस्ट गर्शा जासी रिफ्राक्टिव इंडेक्स ओफ डेंशर मेडियम विच रेस्पेक्ट्टु रे यारर मेडियम निकालो परो बाने फर्मला यूजगरनव पर सा एपारेंट हाइड बाय रिया लाइट यो गिवन डाइग्राम को लागी एपारेंट हाइड माईले सो गरेगाशू ए देखे आई दाट इस एज डेश बाय रिया लाइट अंतरो इश एच इट मेंज तू क्याल्कुलेट दे अपारेंट हाइट अब दी अबजेट इन रार मेडियम अबज़ब फ्रों देंशर मेडियम एज डास निक अनलोग आया बने फर्मुला यूज़ गर्शों रिफ्राक्टिव इंडेक्स अब देंशर मेडियम टाइम्स रियल आईट यू फर्मुला बड़ा पनी सॉल बड़ा शक्सों अबजेट कु एपारेंट आईट अब यू संगा रिलेटेड होने सर्टेन कोईश्ण प्रास्टिस कर रहा है रहां अब बड़ इन एयार सीज ब डिफ्क दोह अब दोहिपे ऐन इन इनसाद आव वाटर सपसेर भाड़ा पूने पुसचिएउप ब बने पूसचिन माशो हा रहा न भीा पूसचिन माशो हा वाटर लीबाल आफ फ्लीक माशो अ एक्सीडः फीका ऑफद्टो बॉस्टिस पूसट्किश्ट नेकिए यू y is the depth of the fish below the surface this way यो surface देखी fish समा को depth पोई नामले यह से बिवारे इसको बैलो देगो सा y question मा देगो सा if the refractive index of water with respect to air it means refractive index of denser medium with respect to rare को बैलो देगो सा mu बाने so the total distance of the fish as observed by the bird यो बड ले यो fish लाएर दाखेरी total depth को दी मा देख्तो रोईश question मा देखो सा photo option र इसको correct answer find गारना को लागी सी first मा real depth र एपारेंट depth को आइडिया यूज़ गाशू question मा observer that is bird मानेको rarer medium मा चा air मा र फिस देंशर medium it means water मा bird ले water surface ए मा आर दाखेरी यो बाइर को जती depth सा यो ता actual x नहीं देख्षा इना बने same medium मा कोई ले पनी depth चेंज हो दो इना तरा यो y depth बिलो बाको fish light denser medium मा एर बने कथी आइड मा देख्षा होला अब अबजेट fish होगाने due to the refraction of light the position of the object gets shifted in upward direction इसा बाइ यो fish को actual depth y चा बने rarer medium मा एर दाखेरी अब एसको effective depth होंच real depth y refractive index rarer medium मा बाइ depth मा बाको object आएर बने एसको apparent depth होंच real depth y refractive index देन total depth seen by the bird to the fish ये इस total value becomes बाइर को आएड़त x as it is rarer medium मा बाट यो y depth मा बाको fish light देख्ट रहिशो y by u depth मा तिसा बाइ total depth आयो x plus rarer को depth x as it is rar denser मा बाको object को depth बने को सी real depth y refractive index total depth होंच रहिशो x plus y by mu option मा है रहे बने option b and एसके अरको पाट को question चा जाची सोच in above question the distance of bird is seen by the fish अब यो fish ले बाड लाए observe गर सबाने total distance कती देख्ट रहिशो अब यो condition मा है बाड बाड बी पोजिशन मा है जा water surface देखी बाड को height x ने जा water surface देखी फीश को depth y ने जा तरह अई लिको condition मां फीश भाय अब्जर्बर question मां देखुशा seen by the fish तेसे बाए यो condition मां सी observer सा denser medium मा र अब जेट सा rare medium मा देन अब फीश ले water surface समा को height कती देख्षा बाड अखरी same medium मा ता change हो देना value ते बाड यो fish ले surface समा को distance दा हो आई ने देख्षा but अब रेर मीडियम मां बाखो object ला अब्जर्ब गार सा बने इसको एपिर होने height h' बने को refractive index times real height actual height सा x but if it is observed from the denser medium it appears as refractive index times real height then the total distance of the board observed by the fish equal हो देख्षा यो water with र को value y as it is plus बाइर को जू air मां height सा x येसको ची height देख्षा μू टाइमस x रा option च टोटल डिस्टेंस निकालना को लागी μू x plus y option c is correct और microscope is focused on an ink mark सबज़वर यो कुणे उटा surface जस्मा उटा ink mark सा यो ink mark लाए अब्जब वार ना microscope लाए कुणे उटा point ये point मां सेट वारे को सा और glass plate is placed over the spot अब यो जून ink mark सा येसको एबब मां glass plate लाग लेश करे को सा येसको थीकनेश सा t let t be the thickness of the glass plate placed above the ink mark when this glass plate is placed above the ink mark to observe this ink mark the microscope is to be raised by 1 mm position of the microscope ये देखी जून ink mark मां फोकस कहर रहा थे अब ग्लास plate place गरी साहे बसी यो ink mark को apparent shift हुन्छ refraction of light ले गर दाखेरी अब इंक mark यो position देखी shift गर सा अब actual position of the object थेऊ but due to the refraction of light through this glass plate the object gets shifted this is called apparent shift, suppose गरा D अब अब अबजेट को actual position मन्दा apparent position shift हुन्छ बने microscope लाई पनी अब शेम ink mark लाई glass plate को थू बड़ा फोकस गरनू पर बने जती refraction ले गरताखेरी ink mark shift हुन्छ ते तीने microscope लाई पने that is अब अब माईक्रोस्कोब लाई ए देखी B में लगेर ink mark लाई फोकस करसाँ through the glass plate then shift of the microscope is equal to the apparent shift of the object due to the refraction इसमा बुजनु परो यो refraction of light ले गरताखेरी जती object को apparent shift हुन्छ ते तीने microscope लाई रेज गरनू पर दो रोईश कोईशन मा देखुश microscope is raised by the 1 mm then we can conclude that the apparent shift of the object due to the refraction of light is equal to 1 mm and in order to focus scratch on the upper surface यो जुन glass plate use गरेगो थियो इसको upper plate मा बगो कुने scratch लाई फोकस करना को लागी microscope लाई furthermore 2 mm ले raise गरनू पर वरे यो first मा 1 mm ले raise गरेगो थियो ink mark लाई spot गरना को लागी upward surface मा बगो scratch लाई अबजब गरना को लागी furthermore microscope लाई V देखी C समरेज गरेगो थियो 2 mm ले बने अब S परड़ा अमले था पाणू परश की actual मा यो glass को थिकनेस कदी रहेश T को value initially जुन base plate यूज गरेगो थियो S माल लाई गरेको ink mark फोकस करना को लागी microscope थियो A मा glass plate राही पसी glass plate को upward सर्फिस मा बखो इसक्रास लाई फोकस करना को लागी total distance कदी ट्राबल गरेगो थियो microscope ले A देखी C सम A पोजिशन मा हूँ दाखेरी जुन base plate सा S को ink mark लाई इसपट गर थियो glass plate को upward surface मा बखो इसक्रास लाई अब्जाब बखो लागी total distance ट्राबल गरेगो A देखी C सम then the total thickness of the glass slab is given by AC which is equal to A देखी B सम को value 1 mm plus B देखी C सम मुब गरगोश दिस्टेंस 2 mm total thickness of the glass slab I O 3 mm then from the observation we got the value of total thickness of the glass plate which is 3 mm and the apparent shift produced by the glass plate is equal to 1 mm therefore the apparent shift of the refraction of light is given by D equal to T times 1 minus 1 by mu where mu is the refractive index of given glass plate with respect to air or value substitute D को value 1 mm equal to thickness 3 mm times 1 minus 1 by mu or 1 by mu which is equal to LCM 3 oz 3 minus 1 by 3 that is 2 by 3 implies that mu को value 3 by 2 that is 1.5 given glass plate Kulagi refractive index ratio 1.5 a layer of well refractive index of 1.45 and 4 cm deep floats on water refractive index given as 1.33 its thickness is 6 cm what is the apparent what is the apparent distance from the well surface to the bottom of the water layer two layers of the denser medium one is well which is floating on the water surface and whose depth is 4 cm suppose you are your well layer the thickness T1 4 cm and refractive index mu1 ko value 1.45 suppose that mu1 be the refractive index of well and below of it water whose thickness is 22 is 6 cm which is given in the question and the refractive index of water mu2 is 1.33 suppose mu1 refractive index of well T1 thickness of well and mu2 refractive index of water and T2 thickness of water question मा सो देखेशो above well को surface यो water को lower bottom कती depth मा देखेशो मने र combine FRN depth by the different media जसको लागी यविटा formula लेखे गो थीओं जासी total FRN depth due to the combination of different media निकालनो परोवान which is equal to T1 by mu1 plus T2 by mu2 T1 so 4 by mu1 so 1.45 plus T2 6 by refractive index 1.33 यह सब value लाइस solver निकाल हुआने total value आउस 7.27 cm यह सब आउस आउस आ यह आउस